राथियों कोई इनसान हो या सवस्थान जब उसके संकल्प देश के लिए होते हैं तो उसकी सफलता भी देश की सफलताओं से कदम मिला कर चलती है कभी डियू में केवल तीन कॉलेज थे आज नब्बे से ज्यादा कॉलेज है कभी भारत की एकनोमी थ्रेजाइल के लिष्ट में थी खस्ता हाल थी आज भारत दुनिया की टॉप फाइव एकनोमी में शामिल हो चुका है आज दियू में पढ़ने वाले लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या ज्यादा हो गई इसी तरह देश में भी जेंडर रेशियों में काफी सुधार आया है यानि सिक्षन संस्तान की जड़े जितनी गहरी होती हैं देश की शाखाएं उतनी ही उचाईयों को छूती है और इसलिए भविश्य के लिए भी यूनिवर्सिटी और देश के संकल्पों में एक रुपता होनी शाहिए इंटर कनेक्शन होना चाहिए पचीश साल बात जब देश अपनी आजादी के सो साल पूरे करेगा तब दिल्ली उनिवर्सिटी अपनी स्थापना के एक सो पचीश वर्ष मनाएगे तब लक्ष था भारत की स्वतंत्रता अब हमारा लक्ष है 2047 तक विक्षिद भारत का निर्वान पिछली सताब्दी के तीसरे दसक ने अगर पिछली सताब्दी के इतियास के तरब नजर करें तो पिछली सताब्दी के तीसरे दसक ने स्वतंत्रता संग्राम को नई गती दी थी अब इस सताब्दी का ये तीसरा दसक भारत की विकास यात्रा को नई रफ्तार देगा आज देश भर में बड़ी संख्या में युनिवर्सिटी कॉलेज बनाय जा रहे हैं पिछले कुछ वर्षों में IIT, IIM, NIT और MJC संख्या में लगातार भड़ोत्री हुई है ये सभी इंस्टिटूट्स न्यू इंडिया के बिल्डिंग ब्लॉक्स बन रहे हैं